Hello students, welcome to MOS classes, आज हम 7th class Math NCRT के chapter number 3 की exercise 3.3 के question number 4 को solve करेंगे 4th question में हमसे कहा गया students, the performance of a student in first term and second term is given यानि कि हमें एक student के first term और second term के marks दिये गए हैं और उसके बाद हमसे कहा गया है draw a double bar graph choosing appropriate scale and answer the following और इसी data का use करके हमें एक double bar graph बनाना है और हमसे ये भी कहा गया है कि हमें appropriate scale चूज करना है यानि कि numbers में जो हम gap लेंगे वो भी हमें चूज करना है और इसी data से related हमें कुछ और questions भी दिये गए हैं जिनके answer हमको देने है तो सबसे पहले यहाँ पर हम x-axis बनाएंगे और यहाँ पर y-axis बनाएंगे x-axis पर हम क्या represent करेंगे subjects और y-axis पर हम क्या represent करेंगे marks और question में हमसे appropriate scale choose करने के लिए भी कहा गया था तो यहाँ पर देखिए हमने कितना gap लिया है हमने यहाँ पर 10-10 का gap लिया students हमें कैसे पता चलेगा यहाँ पर 10 का gap लेना है उसके लिए हम यहाँ पर data को देखते हैं इस data में अगर आप देखे तो सबसे बड़ा number क्या है 95 तो यहाँ पर अगर हम 10-10 का gap लेते हैं तो हम इन सभी numbers को easily represent कर सकते हैं अब क्योंकि हमें यहाँ पर double bar graph बनाना है तो यहाँ पर हमने यह भी दिखाया students कि जो unshaded bar होगा वो first term के marks को represent करेगा और जो shaded bar होगा वो second term के marks को represent करेगा और हमने यहाँ पर यह भी लिखा है scale one unit is equal to 10 marks आप देख सकते हैं कि y-axis पर हमने numbers में जो gap लिया है वो 10-10 का gap लिया है अब हम double bar graph बनाएंगे students सबसे पहले हम देखेंगे कि English subject में first term में कितने marks हैं 67 marks तो देखें यहाँ पर हमने English का जो bar बनाया यह first term का bar है यहाँ पर 60 और 70 के middle में क्या होगा 65 और हमें क्या represent करना है हमें represent करना है 67 तो 67 कहा होगा 65 के दो line उपर तो यह जो bar है यह जो unshaded bar है यह English के first term के marks यानि के 67 को represent कर रहा है और English में second term में कितने marks हैं 70 marks हैं तो यह जो bar है ये English के Second Term के मार्क्स को रिप्रेजेंट कर रहा है आप यहाँ check कर सकते हैं कि ये बार क्या दिखा रहा है कि English में कितने मार्क्स हैं 70 मार्क्स है और हमने इस बार को shaded भी कर दिया है इस से हमें ये पता चल जायेगा कि जो unshaded बार है ये first term के marks को represent कर रहा है और जो shaded bar है ये second term के marks को represent कर रहा है अब हम हिंदी में first term के marks देखेंगे कितने marks हैं हिंदी में first term के marks है 72 तो ये जो bar आप यहाँ पर देख रहे हैं ये हिंदी के first term के marks दिखा रहा है 72 कहाएगा 70 से 2 line उपर देखे students यहाँ पर हमने 10-10 का gap लिया है और जहाँ पर अगर 10 का gap हो तो 70 के अगले line क्या represent करती है 71 और उसके उपर के line क्या होती है 72 तो यह बार क्या दिखा रहा है कि हिंदी में first term में कितने marks है 72 marks है इसके बाद हम देखेंगे हिंदी में second term में कितने marks है 70 के middle में तो यहाँ पर देखे 60, 70 और 60 और 70 के middle में यह represent कर रहा है 65 को और इस बार को हमने shade भी कर दिया है यह बार दिखा रहा है कि हिंदी में first term में कितने marks हैं और यह बार दिखा रहा है कि हिंदी में second term में कितने marks हैं तो हिंदी के first term में marks थे 72 जो यहाँ पर हमने represent कर दिया और हिंदी में second term में कितने marks थे 65 जो 60 और 70 के middle में यहाँ पर हमने represent कर दिया इसके बाद हम देखेंगे maths में first term में कितने marks 88 marks है तो यह जो बार आप यहाँ पर देख रहे हैं यह maths के first term के marks यानी 88 को represent कर रहा है 88 कहा आएगा देखे 90 से 2 नमबर नीचे 90 से नीचे अगर आप आएंगे तो ये वज़े लाइन क्या रिपर्जन करेंगी 89 और 89 के नीचे वज़े लाइन ये क्या रिपर्जन करेंगी 88 तो ये बार क्या शो कर रहा है कि मैट्स में 1st term में कितने marks हैं 88 इसके बाद हम देखेंग 90 और 100 के middle में तो 90 और 100 के middle में यहाँ पर ये बार दिखा रहा है कि मैट्स में 2nd term में 95 marks है और ये जो 2nd term के marks है इसको हमने इस बार को shade करके भी दिखा दिया है अब हम देखेंगे science में 1st term में कितने marks है 81 अब ये जो बार है students ये science के 1st term के marks को दिखा रहा है 81 कहाएगा 80 से जो next line होगी उपर की तरफ ये 81 को represent कर रही है तो ये बार क्या दिखा रहा है कि science में 1st term में 81 marks है इसके बाद हम देखेंगे science में 2nd term में कितने marks है 85 तो ये जो बार है ये दिखा रहा है कि science में 2nd term के marks है 85 है 85 कहा आएगा 80 और 90 के middle में तो 80 और 90 के middle में यहाँ पर ये जो बा है कि science में second term में 85 marks है और second term के भार को हमने यहाँ पर shade भी करके दिखाया है इसके बाद social science में first term में कितने marks है 73 तो ये बार आप अगर देखेंगे तो ये दिखा रहा है कि social science में first term में 73 marks है 73 आप कहा represent करेंगे देखें ये है 70 70 से उपर की line क्या दिखाएगी 71 उसके उपर की line 72 और उसके उपर की line 73 तो ये बार represent कर रहा है कि social science में first term में 73 marks है और social science में second term में कितने marks है 75 तो ये बार दिखा रहा है कि social science में second term में 75 marks है 75 कहाएगा 70 और 80 के middle में तो इस बार को हमने shade भी करके दिखा दिया है, तो social science में first term के marks कितने है 73 और second term के marks कितने है 75, तो इस तरह से इस data को हमने double bar graph के through represent करके दिखा दिया है, अब इसी data से related हमें 3 questions भी दिये गए हैं, first question है, in which subject has the child improved his performance the most? यानि के किस subject में बच्चे ने सबसे ज़्यादा improvement किया है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं students, English में first term में 67 marks थे, और second term में कितने हुए 70 marks, तो कितना improvement हुआ 3 marks का, हिंदी में तो यहाँ पर performance डाउन गई है, पहले 72 थे, उसके बाद 65 हो गए तो कम हो गए, maths में देखिए, first term में 88 marks थे, second term में 95 marks आए, तो यहाँ कितनी improvement होई 7 marks की, science में first term में 81 marks थे, second term में 85 marks थे, तो कितनी improvement होई 4 marks की, social science में first term में 73 marks थे, second term में 75 marks थे, तो यहाँ कितनी improvement होई 2 marks की, तो अब हम easily check कर सकते हैं कि सबसे ज़्यादा improvement होई है maths में first term में 88 marks थे और second term में 95 marks यानि के यहाँ पर 7 marks की improvement होई है तो हम यहाँ पर answer में रिखेंगे maths यानि के इस student ने सबसे ज़्यादा जो improvement किया है वो math subject में किया है इसके बाद second question में हमें दिया गया है इन विच subject is the improvement reached यानि वो कुण सा subject है जिसमें improvement सबसे कम होई है तो यहाँ पर हम easily देख सकते हैं सबसे कम improvement होई है social science में first term में 73 marks थे second term में 75 marks आए यानि के 2 marks की improvement होई जो सबसे कम improvement है तो यहाँ पर हम रिखेंगे social science यानि social science ही वो subject है जिसमें सबसे कम improvement हुई है third question में हमसे कहा गया है has the performance goes down in any subject क्या कोई ऐसा subject भी है जिसमेn performance कम हुई है यानि performance first term के मुकाबले second term में खराब हुई है तो यहाँ पर आप check कर सकते है students Hindi में first term में 72 marks थे और second term में कितने marks है 65 marks यानि यहाँ पर तो improvement नहीं होई बलकि यहाँ तो result down गया है तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे Hindi इसका मतलब यह है कि Hindi वो subject है जिसमें जो performance है वो down हुई है I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इससे like, share और subscribe कीजिए Thank you